हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या। स्वागत है आप सबका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी। वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, आई होप आपको जरूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। और अगर आप फेसबुक पर मुझे देख रहे हैं फ्रेंड्स तो फॉलो जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं।
आज हम बना रहे हैं बची हुई बासी रोटी की बहुत ही शानदार मिठाई। तो यहाँ मैंने लिए हैं चार बासी रोटी जिसे मैंने रात में बनाया था और बच गया था। आपको यकीन नहीं होगा फ्रेंड्स कि रोटी से इतनी अच्छी मिठाई बनती है, बहुत इजी है बनाना। तो सबसे पहले ना रोटी को इस तरह से हम टुकड़ों में तोड़ लेंगे। आपको कुछ नहीं करना है, बस रोटी को टुकड़ों में तोड़ लेना है और उसके बाद एक मिक्सी जार लेना है, इसमें हमें सारे टुकड़े डाल देने हैं और इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड करते समय मिक्सी को आप चालू बंद चालू बंद करके इस तरह से आप ग्राइंड कीजिएगा तो इसका ना एक पाउडर तैयार हो जाएगा। तो रोटी का इस तरह से पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा। थोड़ा सा हाथ में लेंगे ना तो ये दरदरा सा आपको महसूस होगा, लेकिन इसी तरह से आपको बनाना है। अब इसे एक बर्तन में हम निकाल लेंगे पूरा रोटी का जो पाउडर है। तो ये पाउडर फॉर्म में हो जाता है पीसने के बाद में। अब क्या करेंगे कि गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ाएंगे। तो कोई भी बर्तन चढ़ाएं, मोटे तले का चढ़ाइएगा। अब इसमें डालेंगे हम दो से तीन चम्मच घी। यहाँ मैं घी डाल रही हूँ। तो घी जैसे ही पिघल जाएगा ना तो रोटी वाला पाउडर है इसे हमें डाल देना है और इसे ना हमें लगातार चलाते हुए अच्छा कलर आते तक इसे हमें भून लेना है। तो ये ना ब्राउन कलर का गोल्डन कलर का हो जाएगा तब तक हमें भूनना है। तो इससे क्या होगा ना कि मिठाई का कलर जो है बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा और आपकी मिठाई जो है वो ख़राब नहीं होगी। आप इसे चार से पाँच दिनों तक फ्रिज में रख के खा सकते हैं और आप जब खाएंगे ना तो आपको लगेगा नहीं कि ये रोटी का बना हुआ है, इतना अच्छा ये बनता है। अभी इतना ही कलर हमें रखना है, इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और पूरा निकालने के बाद उसी कढ़ाई को मैंने फिर से साफ़ कर लिया। यहाँ डालेंगे हम डेढ़ गिलास के लगभग दूध चार रोटी के लिए। तो मैं अंदाजे से डाल रही हूँ, आप नाप के भी डाल सकते हैं। तो डेढ़ गिलास दूध डाला, मलाई सहित मैंने डाल दिया है। और दूध को गर्म होने देंगे। इस टाइम में गैस को हम थोड़ा तेज़ कर देंगे और जैसे ही दूध उबलने लगेगा ना तो इसमें हमें नींबू का रस थोड़ा थोड़ा करके डालना है। तो एक चम्मच नींबू का रस लीजिएगा और उसमें एक चम्मच पानी डाल दीजिएगा और थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा और इसे इस तरह से हमें चलाते जाना है। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि दूध जो है वो फटना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसका हमें ना पहले छेना बनाना है दूध का। तो ऐसे तीन बार में मैं थोड़ा थोड़ा करके नींबू का रस को डाली और ये ना बहुत अच्छे से इसका छेना जो है फटकर तैयार हो गया। तो सबसे पहले आपको इस तरह से दूध को तैयार करना है। तो ये देखिए इस तरह से हो जाएगा और जैसे ये थोड़ा सा गाढ़ा होगा ना तो इसमें हम चीनी ऐड कर देंगे। तो चीनी एक कटोरी से थोड़ा सा मैंने कम लिया है, तो आप क्या कीजिएगा कि अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ऐड कीजिएगा। चीनी ऐड कर देंगे और चीनी को घुलते तक इसे हम फिर से पकाएंगे। और जैसे ही चीनी घुल जाएगा ना, ये देखिए, और थोड़ा सा ये गाढ़ा हो जाएगा और छेना भी बहुत अच्छे से फट गया थोड़ी देर के बाद में।
अब इसमें हम रोटी का जो पाउडर है उसे डाल देंगे। तो पूरा डालने के बाद इसे हमें फटाफट से मिक्स करना है, नहीं तो ये तुरंत से गाढ़ा होने लगता है। तो बहुत इजी है, आप ज़रूर बनाइएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। तो इस तरह से आपको एकदम अच्छे से मिलाना है, गैस को धीमा कर देंगे ताकि छेना और रोटी का जो पाउडर है वो आपस में अच्छे से मिल जाए। अब एक थाली को उल्टा कर लिया, इसके ऊपर ऐसे घी लगा लेंगे। घी लगा के अच्छे से फैला देंगे। अब जो रोटी वाला डो है ना उसे हमें इस पर अच्छे से सेट कर देना है। तो जब रोटी का पाउडर आप डालें ना छेने में तो थोड़ा इस तरह का डो जैसा बन जाए तब तक आपको उसे मिक्स करना है। अब ये हल्का सा ठंडा है तो मैं हाथों से इसे सेट कर रही हूँ, आप किसी भी बर्तन में भी सेट कर सकते हैं इसे। तो इस तरह से हाथों से सेट कर देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा हम पिस्ता डाल देंगे ताकि देखने में ये और भी अच्छा लगे। आपके पास हो तो डालिएगा, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो ऐसे डाल के चम्मच से दबा देंगे और इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। ये तुरंत से सेट हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसे सेट होने में। और अगर आपको और भी जल्दी है तो आप 5 से 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दीजिएगा तो और जल्दी सेट हो जाएगा। मैंने बाहर ही छोड़ा था और ये सेट हो गया है। अब इसे हम फटाफट से काट लेंगे। चलिए, तो आप अपने मनपसंद के अनुसार इसे कट कर सकते हैं, आपको जैसा भी पसंद हो। तो ऐसे पहले मैं लंबे आकार में काट के आपको दिखा रही हूँ, तो आप चाहें तो इस तरह से भी रख सकते हैं या फिर आप इसे छोटे टुकड़ों में काट लीजिएगा। तो मैं इसे छोटे टुकड़ों में कट करूँगी। तो पहले इस तरह से आपको एक बार मैं लंबे आकार में काट के और फिर प्लेट में रख के दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, कहीं से नहीं लग रहा कि ये रोटी का बना है। आप खाएंगे ना तो एकदम से मुंह में घुल जाता है, पता ही नहीं चलता। और रोटियां तो सबके घर में बचती है, तो आप ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए, आपको मैं पास से दिखा रही हूँ। तो चलिए इसे दो दो टुकड़ों में हम कट कर लेते हैं इस तरह से। तो इस तरह से सारे को दो दो टुकड़ों में कट कर लेंगे। आप एक बार ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको पसंद आई कि नहीं आई। अगर आपको पसंद आए तो भी बताइएगा फ्रेंड्स, और ना आए तो भी बताइएगा। ये देखिए, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, काफ़ी सुंदर दिख रहा है देखने में और खाने में तो इसका स्वाद आप कभी भूल नहीं पाएंगे। आप रोज़ रोटियाँ बनाना और बचाना स्टार्ट कर देंगे। तो चलिए फिर मुलाकात होगी फ्रेंड्स एक अच्छी सी शानदार रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।